गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, edushala में आपका स्वागत है। आज से हम लोग Samsamayki ghatna chakra की Current quiz देखेंगे, जो कि त्रैमासिक संकलन है 2021, जो अभी सबसे लेटेस्ट एडिशन है। तो चलिए शुरुआत कर, इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन व्याख्या के साथ है, तो चलिए देखते हैं। तो चैनल को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसके फर्स्ट टॉपिक बजट 2021-22 से, ठीक है। फर्स्ट है वित्त वर्ष 2021-22 में वित्त मंत्रालय द्वारा बजट का आकार कितना रखा गया है? तो यह 34,83,236 करोड़ रुपए रखा गया है। अब इसमें थोड़ा सा बजट के बारे में जान लेते हैं। बजट कब प्रस्तुत किया गया था? यह 1 फरवरी 2021 में, और वित्त मंत्रालय द्वारा प्रस्तुत करता कौन? वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन। और पहली बार डिजिटल बजट पेश किया गया है इस बार। और बजट का आकार कितना है? 34,83,236 करोड़। ये व्यय बजट है, ठीक है। इसमें राजस्व घाटा कितना है? 5.1% राजस्व घाटा है जीडीपी के प्रतिशत में। और प्रभावी राजस्व घाटा अगर देखें तो 4.1% है, जो कि जी-, जो जीडीपी के प्रतिशत में दिया हुआ है। राजकोषीय घाटा कितना है? 6.8% है। और प्राथमिक घाटा जो है 3.1% है। और जीडीपी अनुमान जो है 2020-21 का, तो ये कितना है? दो करोड़ बाईस लाख सतासी हज़ार तीन सौ उन्यासी है, करोड़ रुपए है। तो ठीक है, तो जीडीपी अनुमान जो है 2020-21 का वो दो करोड़ बाईस लाख सतासी हज़ार तीन सौ उन्यासी करोड़ रुपए है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। बजट 2021-22 के अनुसार भारत सरकार को सर्वाधिक प्राप्तियां कहाँ से आती है? तो यह निगम कर से आती है। तो देख लेते हैं कि वर्ष 2021-22 में भारत सरकार के रुपए की आय और व्यय का विवरण देख लेते हैं। स्रोत है बजट 2021-22। आय, इसमें सबसे ज़्यादा आय जो है उधार और अन्य देयताएं से आते हैं, फिर माल और सेवा कर से, फिर आय कर से, तीसरे स्थान पे आय कर से आता है। नेक्स्ट है व्यय देख लेते हैं, तो सबसे ज़्यादा ब्याज अदायगी में व्यय है, उसके बाद करों और शुल्कों में राज्यों का हिस्सा है, और थर्ड पे आता है केंद्रीय क्षेत्र की योजना, और फिर और भी इसको देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं बजट 2021-22 में प्रमुख मदों के व्यय में किस मद में सर्वाधिक व्यय प्रस्तावित है? तो यह है ब्याज, ब्याज में सर्वाधिक व्यय प्रस्तावित है। नेक्स्ट है, इसमें देख लेते हैं शीर्ष व्यय की मदें, तो सबसे पहले ब्याज में सबसे ज़्यादा, रक्षा सेकेंड स्थान पे है, थर्ड स्थान पे खाद्य सब्सिडी। आंकड़े आप लोग देखते रहिएगा। अन्य प्रमुख व्यय देखते हैं तो ये शिक्षा, पेंशन, उर्वरक सब्सिडी और जीएसटी क्षतिपूर्ति निधि, ये सभी हैं। नेक्स्ट है बजट 2021-22 में केंद्र सरकार द्वारा संचालित योजनाओं में से किस योजना पर सर्वाधिक व्यय किया जाएगा? तो ये है मनरेगा। मनरेगा पे सबसे अधिक व्यय किया जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा संचालित योजनाओं पर व्यय है, सर्वाधिक व्यय किस पे होगा? तो यह महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी कार्यक्रम पे, जिसमें तिहत्तर हजार करोड़ रुपए लगाए जाएंगे। और अन्य योजनाएं देख लेते हैं तो इसमें राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना है और इसमें छः हज़ार चार सौ एक करोड़ रुपए लगाए जाएंगे। फिर हरित क्रांति में तेरह हज़ार चार सौ आठ करोड़ रुपए। जल जीवन मिशन भी इसमें शामिल है। प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना और मिशन शक्ति में इतने इतने आंकड़े के साथ खर्च किए जाएंगे। नेक्स्ट है वित्त वर्ष 2021-22 के लिए बजट घोषणा को कितने मुख्य आधार स्तंभों में बांटा गया है? तो ये छः मुख्य आधार स्तंभों में बांटा गया है और देखते हैं कौन कौन से हैं। तो यह है छः आधार स्तंभ देखते हैं। स्वास्थ्य और कल्याण, सेकंड है भौतिक एवं वित्तीय पूंजी और संरचना, थर्ड है आकांक्षी भारत के लिए समावेशी विकास, और फोर्थ है मानव पूंजी में नव जीवन का संचार करना, फिफ्थ है नव परिवर्तन और अनुसंधान एवं विकास, सिक्स है न्यूनतम सरकार और अधिकतम शासन। तो इस तरह इन पे होगा। नेक्स्ट है बजट 2021-22 में कोविड नाइन्टीन टीके के लिए वित्तीय वर्ष 2021-22 में कितने करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है? तो यह है पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है। तो बजट 2020-21 में स्वास्थ्य और खुशहाली में कितने किए गए हैं? तो आवंटन है बाईस दो लाख तेईस हज़ार आठ सौ छियालीस करोड़ रुपए है। ठीक है, ये वृद्धि की गई है, कितना परसेंट है? ये एक सौ सैंतीस परसेंट है पिछले बजट का। 2020-21 की तुलना में एक सौ सैंतीस परसेंट की वृद्धि हुई है। और न्यूमोकोकल वैक्सीन जो है वित्तीय वर्ष 2021-22 में संपूर्ण भारत में उपलब्ध होगी। स्वास्थ्य क्षेत्र में अगर देखते हैं तो निवारक उपचारात्मक होगा, सुधारात्मक होगा। न्यूमोकोकल वैक्सीन प्रभाव पचास हज़ार बच्चों की मौतों को रोका जा सकेगा, इसलिए इस वैक्सीन का प्रयोग किया जाएगा। नेक्स्ट है बजट 2021-22 में पोषण को सुदृढ़ बनाने हेतु कौन सी योजना शुरू करने की घोषणा की गई है? तो यह है मिशन पोषण 2.0 की घोषणा की गई है।
नेक्स्ट पे आते हैं, इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। मिशन कौन सा है? मिशन पोषण 2.0। उद्देश्य क्या है इसका? तो पोषण मात्रा, डिलीवरी, आउटरीच तथा परिणाम को सुदृढ़ करना। विलय, इसमें विलय होगा संपूर्ण पोषक कार्यक्रम और पोषण अभियान का विलय हो जाएगा। 112 आकांक्षी जिलों में इसे चलाया जाएगा और पूर्व नाम इसका क्या था? पोषण अभियान था। नेक्स्ट पे आते हैं, बजट 2021-22 में स्वास्थ्य प्रणालियों को बेहतर करने के लिए कौन सी योजना शुरू करी गई है? तो यह है प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना शुरू की गई है। इसकी घोषणा बजट 2021-22 में हुई है। अवधि छः वर्ष की होगी और योजना पर जो व्यय होगा वो कितना होगा? चौंसठ हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए होंगे। और ये ये योजना अंतर्गत जो पहल होगी वह होगी स्वास्थ्य के लिए एक राष्ट्रीय संस्थान, ठीक है। और इसमें और भी कई चीज़ें हैं। इसमें सत्रह हज़ार सात सौ अट्ठासी ग्रामीण और ग्यारह हज़ार चौबीस शहरी स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र खोले जाएंगे। वायरोलॉजी के लिए चार क्षेत्रीय राष्ट्रीय संगठन संस्थान बनाए जाएंगे। पंद्रह स्वास्थ्य आपात केंद्र होंगे। दो मोबाइल अस्पताल खोला जाएगा और 602 जिलों और 12 केंद्रीय संस्थानों में क्रिटिकल केयर अस्पताल की व्यवस्था की जाएगी। राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र, इसकी पांच क्षेत्रीय शाखाओं और 20 महानगर स्वास्थ्य निगरानी इकाइयों को सुदृढ़ करना है और एकीकृत स्वास्थ्य सूचना पोर्टल का सभी राज्यों और संघ शासित प्रदेशों में विस्तार करना है। सत्रह नई सार्वजनिक स्वास्थ्य इकाइयों को चालू करना है। नौ बायोसेफ्टी लेवल थर्ड प्रयोगशालाएं लगानी है और बीस स्वास्थ्य संगठन पूर्व दक्षिण एशिया क्षेत्र के लिए क्षेत्रीय अनुसंधान प्लेटफॉर्म की तैयार करनी है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, बजट 2020-21 में जल आपूर्ति का सर्वव्यापी कवरेज प्राप्त करने की प्रतिबद्धता व्यक्त करते हुए स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 हेतु पाँच वर्ष की अवधि के लिए कितने करोड़ रुपए की राशि जारी की गई है? तो ये है कितने करोड़ रुपए की, एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ अड़सठ सॉरी अठहत्तर रुपए की राशि जारी की गई है, एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ अठहत्तर। ओके, इसमें क्या क्या है? स्वच्छ भारत भारत मिशन शहरी 2.0 और जल आपूर्ति के लिए बजट आवंटन में क्या क्या इसकी घोषणा 2021-22 में की गई है। और कार्यक्रम मिशन क्या है? जल जीवन मिशन शहरी और स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 है। और जल जीवन मिशन शहरी में पाँच वर्षों के लिए कितने करोड़ रुपए खर्च, तो इसमें दो लाख सतासी हज़ार रुपये खर्च किए जाएंगे। स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 के लिए एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ अठहत्तर करोड़ रुपए पाँच वर्षों के लिए खर्च किए गए जाएंगे, ठीक है। जल जीवन मिशन शहरी के पहले देखते हैं। तो जल जीवन मिशन शहरी के पहले में क्या क्या था? 2.86 करोड़ रुपए नल कले सॉरी फिर से देख लेते हैं। जल जीवन मिशन की पहले क्या क्या है? 2.86 करोड़ रुपए नल कनेक्शन, सभी 4378 शहरी निकायों में सर्वसुलभ जलापूर्ति, 500 अमृत शहरों में तरल कचरा प्रबंधन, स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 के पहले ये अपशिष्ट जल शोधन, कचरे के स्रोत पर पृथक्करण, एकल उपयोग प्लास्टिक में कमी लाना, ये सब पहले हैं। नेक्स्ट है बजट 2020 सॉरी बजट 2021-22 में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए स्वैच्छिक वाहन स्क्रैपिंग कबाड़ नीति की घोषणा की गई है। इसके अंतर्गत ऑटोमोटिव फिटनेस सेंटर में फिटनेस जांच से संबंधित कथनों पर विचार करना है। तो देखते हैं, निजी वाहनों के मामले में 20 वर्ष के बाद जांच, और सेकंड है वाणिज्यिक वाहनों के मामले में 15 वर्ष के बाद जांच। तो ये दोनों ही की गई हैं। नेक्स्ट है वायु प्रदूषण के लिए बजट 2021-22 में क्या प्रावधान है, देखते हैं। वायु प्रदूषण के लिए कितना आवंटन किया गया है? 2017 करोड़ रुपए आवंटन किए गए हैं। 2217 करोड़ रुपए राशि का उपयोग 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले 42 शहरों में और वायु प्रदूषण के लिए नई स्वैच्छिक वाहन स्क्रैपिंग नीति की घोषणा की गई है। नीति के अंतर्गत कार्य क्या है? स्क्रैपिंग से पहले फिटनेस जांच होगी, ठीक है। फिटनेस जांच में क्या होगा? निजी वाहनों के मामले में 20 वर्ष के बाद और वाणिज्यिक वाहनों के मामले में 15 वर्ष के बाद के जांच होगी। नेक्स्ट है बजट 2021-22 में वास्तविक और वित्तीय पूंजी अवसंरचना में वृद्धि के लिए बहुत सी घोषणाएं की गई हैं। इस मद में कपड़ा क्षेत्र में निवेश को प्रोत्साहन देने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? तो कपड़ा क्षेत्र के लिए मित्र योजना शुरू की गई है। नेक्स्ट है दो बजट 2021-22 में वास्तविक और वित्तीय पूंजी अवसंरचना में क्या क्या है? तो इसमें वास्तविक और वित्तीय पूंजी संरचना और क्षेत्र कौन सा है? तो क्षेत्र है आत्मनिर्भर भारत उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना, कपड़ा और राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन, ये है। इसमें पीएलआई में आवंटन होगा 1.96।
सेवन लाख करोड़ रुपए पाँच वर्षों में और पीएलआई के तेरह क्षेत्र आत्मनिर्भर भारत के होंगे। पीएलआई में अन्य प्रावधान क्या है? विनिर्माण वैश्विक चैंपियन आत्मनिर्भर भारत के लिए प्रमुख क्षेत्रों में व्यापकता होगी और युवाओं को रोजगार प्रदान करना, ये सब प्रावधान किया गया है। कपड़ा क्षेत्र में मेगा निवेश टेक्सटाइल पार्क मित्र योजना होगा और तीन वर्ष की अवधि में सात टेक्सटाइल पार्कों की स्थापना की जाएगी। कपड़ा क्षेत्र में योजना पीएलआई होगा। एनआईपी योजना के तहत इसका विस्तार करके चौहत्तर सौ नई परियोजनाओं को शामिल किया गया और वन पॉइंट टेन करोड़ रुपए की करीब 217 परियोजनाएं पूरी हो चुकी हैं। विकास वित्तीय संस्थान के लिए बीस हज़ार करोड़ रुपए। अब बजट हो गया, आप देखते हैं आर्थिक समीक्षा 2020-21। आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 के प्रथम अग्रिम अनुमान में सकल राष्ट्रीय आयु कितने करोड़ रुपए हैं वर्तमान कीमतों पर? तो यह है एक करोड़ बानवे लाख उनचालीस हज़ार चार सौ बानवे करोड़ रुपए। आर्थिक समीक्षा कब जारी हुआ था? तो 29 जनवरी 2021 को वित्त मंत्रालय द्वारा। निर्माणकर्ता कौन है? संबंधित मंत्रालय इसके वित्त मंत्रालय होता है। निर्माणकर्ता मुख्य आर्थिक सलाहकार के वी सुब्रमण्यम और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा। राष्ट्रीय आय के आंकड़ों का आधार वर्ष क्या है? 2011 से 12। सकल राष्ट्रीय आय देखें तो कितना है? सकल राष्ट्रीय आय जीएनआई जो है एक करोड़ बानवे लाख उनचालीस हज़ार चार सौ बानवे करोड़ रुपए वर्तमान कीमतों पर। और सकल राष्ट्रीय आय स्थिर कीमतों पर देखें तो एक करोड़ बत्तीस लाख उनसठ उनहत्तर हज़ार चार सौ छत्तीस करोड़ रुपए। ठीक है, निवल राष्ट्रीय आय वर्तमान कीमतों पर अगर देखते हैं तो ये एक करोड़ बहत्तर लाख नौ हज़ार चार सौ नौ करोड़ रुपए हैं। और एन एन आई स्थिर कीमतों पर देखें तो एक करोड़ सत्रह लाख अठारह हज़ार तीन सौ अस्सी करोड़ रुपए हैं। ये आंकड़े हैं, ज़रूरी नहीं है याद रखना, लेकिन एक बार माइंड में रख लीजिएगा। विशेष क्या है? आर्थिक समीक्षा 2020-21 को पहली बार डिजिटल रूप में जारी किया गया, ये विशेष है। नेक्स्ट है आर्थिक समीक्षा 2020-21 में कृषि, वानिकी और मत्स्य उद्योग, खनन और उत्खनन की आधार मूल्यों पर वास्तविक सकल मूल्यवर्धन की वार्षिक वृद्धि दर कितनी है? तो यह जीरो पॉइंट नाइन है।
ठीक है, आंकड़ों का स्रोत क्या है? मूल उद्योगों के अनुसार आधार मूल्यों पर वास्तविक सकल मूल्यवर्धन की वार्षिक वृद्धि दर 2020-21 देखते हैं। आंकड़ों का स्रोत क्या है? आर्थिक समीक्षा 2020-21। आधार वर्ष क्या है? 2011 से 12। और इसमें कृषि, वानिकी, मत्स्य उद्योग, खनन और उत्खनन में 0.9% और विनिर्माण, निर्माण, बिजली, गैस तथा जल आपूर्ति में 9.3%, व्यापार, होटल, परिवहन और संचार में 21.4%, वित्त पोषण, बीमा, स्थावर संपदा और कारोबारी सेवाओं में 0.8%। और नेक्स्ट और देख लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट पे आते हैं। आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार वित्त वर्ष 2020-21 के प्रथम अग्रिम अनुमान में सकल घरेलू उत्पाद वर्तमान मूल्यों पर कितने करोड़ रुपए हैं? तो देखते हैं कितने हैं। तो एक करोड़ चौरानवे लाख इक्यासी हज़ार नौ सौ पचहत्तर करोड़ रुपए हैं। आधार वर्ष इसका क्या था? 2011-12 और वित्त वर्ष 2020-21। ये आंकड़े हैं, इसको एक बार देख लीजिएगा ध्यान से। आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार वर्ष 2019-20 में खाद्यान्न का उत्पादन कितने मिलियन टन हुआ? तो ये दो सौ छियानवे पॉइंट सात मिलियन टन हुआ है। नेक्स्ट है आर्थिक समीक्षा के अनुसार चलिए 20-21 उत्पादन का वर्ष है 2019-20, ठीक है। खाद्यान्न का उत्पादन दो सौ छियानवे पॉइंट सेवन मिलियन टन, अनाज का दो सौ तिहत्तर पॉइंट पाँच मिलियन टन, इसमें मोटे अनाज सैंतालीस पॉइंट पाँच मिलियन टन और दालें कितना तेईस पॉइंट टू मिलियन टन, चावल एक सौ अठारह पॉइंट चार मिलियन टन, गेहूँ एक सौ सात पॉइंट सिक्स मिलियन टन, अरहर थ्री पॉइंट एट मिलियन टन और रेपसीड तथा सरसों जो है nine point one million ton, गन्ना जो है तीन सौ पचपन पॉइंट सात मिलियन टन और चाय जो है one point four million ton, आलू अड़तालीस पॉइंट सेवन मिलियन टन। ये आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार वर्ष 2019-20 में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन था? तो यह पश्चिम बंगाल था। तो चावल का सबसे बड़ा उत्पादन राज्य था पश्चिम बंगाल 2020-21 के आंकड़ों के अनुसार। चलिए देख लेते हैं, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार देखते हैं उत्पादन का वर्ष। उत्पादन का वर्ष है 2019-20। चावल में, चावल में पश्चिम बंगाल फर्स्ट स्थान पे, सेकंड पे उत्तर प्रदेश और थर्ड पे पंजाब है। गेहूं में फर्स्ट है उत्तर प्रदेश, सेकंड है मध्य प्रदेश और थर्ड है पंजाब। तूर अरहर देखते हैं तो पहले स्थान पे कर्नाटक है, दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र है, तीसरे स्थान पे उत्तर प्रदेश है। चना में पहले स्थान पे राजस्थान है, दूसरे पे महाराष्ट्र है, तीसरे पे मध्य प्रदेश है। दालें कुल में देखते हैं तो पहले स्थान पे राजस्थान है, दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र है और तीसरे स्थान पे मध्य प्रदेश है। खाद्यान्न अगर कुल देखें तो उत्तर प्रदेश पहले स्थान पे है, मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पे और तीसरे स्थान पे पंजाब है। रेपसीड और सरसों पहले स्थान पे राजस्थान है, दूसरे स्थान पे हरियाणा है और तीसरे स्थान पे उत्तर प्रदेश है। सोयाबीन में पहले स्थान पे मध्य प्रदेश है, दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र है, तीसरे स्थान पे राजस्थान है। ठीक है, सूरजमुखी में देखते हैं तो पहले स्थान पे कर्नाटक, दूसरे पे उड़ीसा और तीसरे पर बिहार है। गन्ना के में देखते हैं तो गन्ना में सबसे पहले उत्तर प्रदेश, फिर दूसरे स्थान महाराष्ट्र और तीसरे स्थान पे कर्नाटक है। कपास में देखते हैं तो सबसे पहले स्थान पे गुजरात है, दूसरे पे तेलंगाना और तीसरे पे महाराष्ट्र है। तो इसको याद कर लीजिएगा। आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार 21 मई 2020 तक खाद्यान्न की प्रति व्यक्ति निवल उपलब्धता कितने ग्राम प्रतिदिन थी? तो यह 512.5 ग्राम प्रतिदिन थी। चलिए आगे देखते हैं। आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार वर्ष 2018-19 तक कुल रेल मार्गों की लंबाई कितने हज़ार किलोमीटर थी? तो यह सड़सठ पॉइंट चार हज़ार किलोमीटर। स्रोत देख लेते हैं। आर्थिक समीक्षा से है 2020-21, आंकड़े 2018-19 तक का है। रेल मार्ग कुल है सड़सठ पॉइंट चार हज़ार किलोमीटर 2018-19 के अनुसार और सड़सठ पॉइंट छः हज़ार किलोमीटर दो हज़ार उन्नीस बीस के अनुसार। रेल मार्ग विद्युत चालित देखते हैं तो यह चौंतीस पॉइंट तीन हज़ार किलोमीटर है 2018-19 के आंकड़ों के अनुसार। राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई देखते हैं तो यह एक सौ बत्तीस पॉइंट पाँच हज़ार किलोमीटर 2017-18 के आंकड़ों के अनुसार है। और राज्य राजमार्गों की लंबाई अगर देखते हैं तो यह एक सौ छियासी पॉइंट पाँच हज़ार किलोमीटर है। नेक्स्ट है आर्थिक समीक्षा में के अनुसार वर्ष 2020-21 में भारत द्वारा कितने करोड़ रुपए के निर्यात किए गए? तो इसके निर्यात की बारह लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ पचपन करोड़ रुपए के निर्यात किए गए। ये अप्रैल नवंबर, अप्रैल से नवंबर में भारत द्वारा किए गए निर्यात की देखते हैं। निर्यात कितना हुआ? बारह लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ पचपन करोड़ रुपए। और आयात जो हुआ है सोलह लाख तैंतीस हज़ार दो सौ छियासठ करोड़ रुपए। व्यापार संतुलन देखते हैं तो माइनस में है तैंतीस लाख सॉरी तीन लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ ग्यारह करोड़ रुपए हैं व्यापार संतुलन। तो तीन लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ ग्यारह करोड़ रुपए व्यापार संतुलन है। नेक्स्ट है आयात परिवर्तन की दर अगर देखें तो अट्ठाईस पॉइंट चार परसेंट है, माइनस में है। निर्यात परिवर्तन की दर देखें तो बारह पॉइंट पाँच परसेंट है। नेक्स्ट है आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार वर्ष 2018-19 में सकल घरेलू बचत चालू बाजार कीमतों पर सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में कितनी है? तो यह तीस पॉइंट वन परसेंट है। नेक्स्ट है सकल घरेलू बचत देख लिए, जीडीपी के प्रतिशत में तीस पॉइंट वन परसेंट है। बचत के क्षेत्र देखते हैं तो घरेलू है पहले स्थान पे, दूसरे पे निजी कॉरपोरेट और तीसरा है सरकारी क्षेत्र। घरेलू पे है अठारह पॉइंट दो परसेंट, निजी कॉरपोरेट पे है दस पॉइंट चार परसेंट और सरकारी क्षेत्र पर एक पॉइंट पाँच परसेंट है। अगर सकल पूंजी निर्माण देखते हैं तो यह इकतीस पॉइंट सात परसेंट जी डी पी के हैं और सकल नियत पूंजी निर्माण उनतीस पॉइंट जीरो परसेंट है। नेक्स्ट पे आते हैं, आर्थिक समीक्षा हो कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है राष्ट्रीय न्यूज़, चलिए देखते हैं। जनवरी 2021 में पंख अभियान किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो यह मध्य प्रदेश के द्वारा चलाया गया है पंख अभियान। इसकी शुभारंभ देखें तो 24 जनवरी 2021 को शिवराज सिंह चौहान जो कि मुख्यमंत्री हैं मध्य प्रदेश के, संबंधित राज्य तो मध्य प्रदेश ही हैं और अवसर किसके लिए है? बालिका दिवस के अवसर पे चलाया गया। संबंधित योजना कौन है इसके साथ? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। उद्देश्य क्या है? सुरक्षा, जागरूकता, पोषण, जानकारी, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता के माध्यम से बालिकाओं का सशक्तिकरण एवं विकास करना पंख का फुल फॉर्म भी है। नेक्स्ट है विशेष क्या है इसमें? 24 जनवरी को बालिका दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत वर्ष 2008 से शुरू हुई थी और यह बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत वर्ष 2015 में की गई थी। तो इसके साथ फैक्ट था। नेक्स्ट है बहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड समारोह में के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये है जो सही नहीं है इसको छोड़ देते हैं, जो सही है देख लेते हैं। मुख्य समारोह का आयोजन नई दिल्ली के राजपथ पर हुआ। इसमें कुल बत्तीस झांकियों ने हिस्सा लिया और भावना कांत गणतंत्र दिवस परेड में भाग लेने वाली पहली महिला पायलट बनी। नेक्स्ट है देख लेते हैं इसी के बारे में थोड़ी सी जानकारी और। बहत्तरवां गणतंत्र दिवस परेड समारोह 26 जनवरी 2021 को मुख्य समारोह का आयोजन राजपथ नई दिल्ली में हुआ। तिरंगा फहराया और परेड की सलामी ली राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। परमवीर चक्र सम्मान दिया गया सूबेदार मेजर योगेंद्र सिंह यादव एवं सूबेदार संजय कुमार को। इसी में अशोक चक्र सम्मान दिया गया लेफ्टिनेंट कर्नल डी श्री कुमार को, श्री राम कुमार को दिया गया। परेड में शामिल होने वाली पहली महिला पायलट जो है भावना कंठ सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार उत्तर प्रदेश की झांकी को मिला है। उत्तर प्रदेश की झांकी किस पे आधारित थी? तो यह राम मंदिर की प्रतिकृति और अयोध्या दीप उत्सव एवं रामायण के कथानक पर आधारित थी। विदेशी सैन्य दस्ते ने हिस्सा लिया, इसमें बांग्लादेश के सैन्य दस्ते ने हिस्सा लिया। विशेष क्या था? परमवीर चक्र युद्ध काल में, जबकि अशोक चक्र शांति काल में वीरता का सर्वोच्च सम्मान है। तो परमवीर चक्र युद्ध काल के लिए दिया जाता है और अशोक चक्र शांति काल में वीरता के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट है, वर्ष 2021 के पद्म पुरस्कारों के बारे में कौन से कथन सही हैं? तो इसमें सभी कथन सही हैं। देखते हैं, कुल 119 व्यक्तियों के नामों की घोषणा पद्म पुरस्कारों हेतु की गई है। इसमें सात पद्म विभूषण, दस पद्म भूषण और 102 पद्मश्री शामिल है। इसमें कुल 16 व्यक्तियों को मरणोपरांत यह सम्मान दिया गया है। तो ठीक है, इसमें देख लिया। अब नेक्स्ट पे आते हैं पद्म पुरस्कार, चलिए डिटेल से देख लेते हैं। इसकी घोषणा की जो तिथि थी 25 जनवरी 2021 को बहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर किया गया। पद्म पुरस्कारों की कुल संख्या 119, इसमें सात पद्म विभूषण हैं और दस पद्म भूषण और 102 पद्मश्री हैं। पद्म विभूषण किसे दिया गया देखते हैं। शिंजो आबे जो जापान के हैं, एसपी बाल सुब्रमण्यम जो कला जिनको मरणोपरांत दिया गया है, और शिंजो आबे लोक मामले में इनको दिया गया है। ठीक है, आप तो जानते ही होंगे शिंजो आबे जापान के पूर्व प्रधानमंत्री थे। चलिए नेक्स्ट है, देखते हैं। एसपी बाल सुब्रमण्यम को कला में दिया गया है मरणोपरांत। और थर्ड है डॉक्टर बेले मोनप्पा हेगड़े जो कि चिकित्सा के क्षेत्र में। फोर्थ है नरिंदर सिंह कपानी जो कि विज्ञान और इंजीनियरिंग मरणोपरांत इनको दिया गया है और विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में दिया गया है। नेक्स्ट है मौलाना वाहिदुद्दीन खान, इनको आध्यात्मवाद के क्षेत्र में। बीबी लाल अन्य पुरातत्व के क्षेत्र में और सुदर्शन साहू को कला के क्षेत्र में दिया गया है। अब पद्म भूषण देखते हैं, पद्म भूषण किसको किसको दिया गया है? कृष्णन नायर शांता कुमारी चित्रकला के क्षेत्र में, तरुण गोगोई लोक मामले मरणोपरांत इनको दिया गया है, चंद्रशेखर कम्बरा साहित्य और शिक्षा के मामले में, सुमित्रा महाजन लोक मामले में, नृपेंद्र मिश्र लोक सेवा मामले में, रामविलास पासवान को लोक मामले में दिया गया है, ये मरणोपरांत इनको दिया गया है। केशु भाई पटेल लोक मामले में मरणोपरांत, कालबे सादिक अन्य आध्यात्मवाद मरणोपरांत दिया गया है, और रजनीकांत देवीदास श्राफ जो हैं व्यापार और उद्योग में दिया गया है इनको, और तरलोचन सिंह लोक मामले में दिया गया है। नेक्स्ट है पद्मश्री अगर देखते हैं तो गुलफाम अहमद को कला के क्षेत्र में, जगदीश चौधरी सामाजिक कार्य के क्षेत्र में मरणोपरांत इनको दिया गया है।
अनीता जो कि खेल बास्केटबॉल के क्षेत्र में दिया गया है, मोमा दास खेल टेनिस, टेबल टेनिस के क्षेत्र में, मृदुला सिंह जो है लोक मामले में मरणोपरांत समेत कुल 102 लोगों को दिया गया है। विशेष क्या है? पद्म पुरस्कारों की घोषणा प्रतिवर्ष गणतंत्र दिवस के अवसर पर की जाती है। पूर्व संध्या पे इस वर्ष भारत रत्न किसी को नहीं दिया गया, तो इस वर्ष भारत रत्न किसी को नहीं दिया गया है। नेक्स्ट है पद्म विभूषण दूसरा, पद्म विभूषण तीसरा और पद्मश्री चौथा देश का सर्वोच्च सम्मान है। ठीक है, ये पद्म भूषण है, ये विभूषण मिसप्रिंट हो गया है। नेक्स्ट है अन्य तथ्य क्या है? पुरस्कार पाने वालों में उनतीस महिलाएं हैं, दस व्यक्ति विदेशी, एनआरआई, पीआईओ, ओसीआई ये सब शामिल हैं और सोलह जो हैं मरणोपरांत हैं और एक जो है ट्रांसजेंडर इसमें शामिल हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जनवरी 2021 में प्रधानमंत्री ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज के अंतर्गत वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से किस हाउसिंग प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी गई? तो यह लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स एलएचपी की आधारशिला रखी गई। लाइट हाउस प्रोजेक्ट एलएचपी क्या है देख लेते हैं। इसका शुभारंभ जो हुआ है एक जनवरी 2021 को और स्थान कहाँ है? छः राज्यों के छः स्थान पर किया गया है। देख लेते हैं कहाँ कहाँ। त्रिपुरा, अगरतला, झारखंड रांची में, मध्य प्रदेश इंदौर में और उत्तर प्रदेश लखनऊ, गुजरात के राजकोट में और तमिलनाडु के चेन्नई में किया गया है। एलएचपी क्या है? केंद्रीय शहरी मंत्रालय की यह महत्वाकांक्षी योजना है। इसके तहत स्थानीय जलवायु और इकोलॉजी को ध्यान में रखते हुए टिकाऊ, मजबूत और भूकंप रोधी मकान बनाए जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। निर्माण में लगभग एक हज़ार मकानों का निर्माण किया जाएगा। प्रौद्योगिकी वैश्विक आवासीय प्रौद्योगिकी चुनौती इंडिया 2019 के तहत चयनित चौवन तकनीकों में से छः अलग अलग प्रौद्योगिकियों का उपयोग किया जाएगा। लखनऊ उत्तर प्रदेश में प्रयुक्त तकनीक, कनाडा का PVC stay in place form work system आएगा। नेक्स्ट है जनवरी 2021 में पर्यावरण थिंक टैंक जर्मन वॉच द्वारा जारी वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 में भारत की रैंकिंग कितनी है? तो यह सातवीं है। तो वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 क्या होता है? जारी किया गया है कब? जनवरी 2021 में। जारीकर्ता कौन है? पर्यावरण थिंक टैंक जर्मन वॉच। और वार्षिक संस्करण जो है सोलहवां है। वर्ष 2019 में सर्वाधिक प्रभावित पांच देश कौन थे? तो यह मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे, बहामास, जापान और मलावी थे। भारत की रैंकिंग सातवीं हो गई है। और दीर्घकालीन जलवायु जोखिम सूचकांक 2000 से 2019 20 वर्षों में सर्वाधिक प्रभावित शीर्ष रैंकिंग पाँच देश कौन है? तो यह है प्यूर्टो रिको, म्यांमार, हैती, फिलीपींस और मोजाम्बिक। विशेष क्या है इसके बारे में? यह सूचकांक दो श्रेणियों में जारी किया गया है, एक वार्षिक और एक दीर्घकालीन। तो वर्ष 2019 के अनुसार है, ये वार्षिक में है और दीर्घकालिक देखा जाए तो 20 वर्षों के वार्षिक औसत के आधार पर वर्ष 2000 से 2019 तक। ठीक है, नेक्स्ट है, हाल ही में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने बाल साहब ठाकरे गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय जूलॉजिकल पार्क का उद्घाटन कहाँ किया? तो यह नागपुर में किया। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र में अंतर्राष्ट्रीय जूलॉजिकल पार्क का उद्घाटन देखते हैं, 26 जनवरी 2021 को हुआ। उद्घाटन करना कौन है? उद्धव ठाकरे, जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री। स्थान कहाँ? नागपुर में। पूरा नाम क्या है? बाला साहेब ठाकरे गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय जूलॉजिकल पार्क। विकास किया है राज्य वन विभाग और वन विकास कारपोरेशन ने इसका विकास किया है। कुल है 1914 हेक्टेयर क्षेत्रफल। विशेष क्या है? यह पार्क जो है प्रसिद्ध गोरेवाड़ा झील से सटा हुआ है। इस पार्क में वन्य जीव अभयारण्य, इंडियन सफारी, अफ्रीकन सफारी, जैव विविधता पार्क और नाइट सफारी शामिल है। नेक्स्ट है, जनवरी 2021 में किस हाई स्पीड रेल गलियारे के लिए लिडार सर्वेक्षण शुरू किया गया है? तो यह दिल्ली से वाराणसी हाई स्पीड रेल गलियारा के लिए किया गया है। ठीक है, ये शुरू किया गया है 10 जनवरी 2021 को और सर्वेक्षणकर्ता जो है राष्ट्रीय high speed rail corporation limited है और सर्वेक्षण में उपयोग की जाने वाली तकनीक है लाइट डिटेक्शन और रेंजिंग सर्वेक्षण तकनीक। ठीक है, सर्वेक्षण कैसे होगा? अत्याधुनिक एरियल लिडार तथा इमेजरी सेंसरों से सुसज्जित एक हेलीकॉप्टर ने पहली उड़ान भरी और ग्राउंड सर्वेक्षण से संबंधित डेटा प्राप्त किया। ठीक है, नेक्स्ट है मानक सर्वेक्षण मानक क्या है? भारतीय सर्वेक्षण द्वारा निर्धारित 9 स्तरीय मानकों के अनुसार 60 मेगापिक्सल कैमरों का उपयोग किया गया है। संरचनाओं, पेड़ों की तस्वीर प्राप्त करने तथा भूमि संबंधी अन्य विवरणों के लिए लिडार सर्वेक्षण में किया गया है। इस गलियारे की विस्तृत परियोजना रिपोर्ट 29 अक्टूबर 2020 को रेल मंत्रालय को सुपुर्द कर दिया गया है। यह गलियारा किसको जोड़ेगा? तो यह राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली को मथुरा, आगरा, इटावा, लखनऊ, रायबरेली, प्रयागराज, भदोही, वाराणसी और अयोध्या जैसे प्रमुख शहरों से जोड़ा जाएगा। विशेष क्या है इसमें? हाई स्पीड रेल मार्ग उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर जिले के जेवर में निर्माणाधीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को भी जोड़ेगा। नेक्स्ट है, जनवरी 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का वर्चुअल माध्यम से उद्घाटन किया जाएगा, किया गया है? तो यह कोची मंगलुरु गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया गया है। इसका बारे में जान लेते हैं। उद्घाटन तिथि क्या थी? 5 जनवरी 2021 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। और संबंधित राज्य जो है केरल, कोची और कर्नाटक में मंगलुरु। लक्ष्य क्या है? गैस आधारित अर्थव्यवस्था का तेजी से विस्तार करना इसका लक्ष्य है। पाइपलाइन की लंबाई कितनी है? साढ़े चार सौ किलोमीटर है। निर्माणकर्ता कंपनी देखें तो यह गेल है। क्षमता कितनी है? 12 मिलियन मीट्रिक घन मीटर प्रतिदिन है। लागत राशि कितनी है? 3000 करोड़ रुपए है। तकनीक का प्रयोग हॉरिजेंटल डायरेक्शनल ड्रिलिंग मेथड है। और विशेष क्या है इसमें? विशेष है इस पाइपलाइन के द्वारा पर्यावरण अनुकूल तथा किफ़ायती ईंधन की आपूर्ति की जाएगी, ये इसमें विशेष है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जनवरी 2021 में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा जारी अधिसूचना में विदेशों में रह रहे भारतीय नागरिकों को अंतर्राष्ट्रीय ड्राइविंग परमिट के नवीनीकरण के लिए कौन सी शर्त समाप्त कर दी गई है? तो ये दोनों शर्त, वैध वीजा की शर्तें और चिकित्सा प्रमाण पत्र की शर्त समाप्त कर दी गई है। अंतर्राष्ट्रीय ड्राइविंग परमिट के नवीनीकरण के लिए सूचना जारी किया गया है 7 जनवरी 2021 को और सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है। इसमें लाभार्थी जो होंगे विदेशों में रह रहे भारतीय नागरिक हैं। सुविधा क्या है? अंतर्राष्ट्रीय ड्राइविंग परमिट की अवधि की समाप्त होने पर अब वे विदेशों में भारतीय दूतावासों मिशनों के माध्यम से नवीनीकरण के लिए आवेदन कर सकेंगे। अभी तक इसके नवीनीकरण का तंत्र नहीं था। खत्म क्या कहेगी शर्तें? भारत में अंतर्राष्ट्रीय ड्राइविंग परमिट के लिए आवेदन करते समय लगने वाले चिकित्सा प्रमाण पत्र और वैध वीजा की शर्तें को खत्म कर दिया गया है। नेक्स्ट है, दिसंबर 2020 में केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग एवं एमएसएमई मंत्री नितिन गडकरी ने देश में सभी वाहनों के लिए 1 जनवरी 2021 से फास्टैग को लागू करने की घोषणा की। तो फास्टैग की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो यह 2016 में की गई थी। देश के सभी वाहनों के लिए फास्टैग अनिवार्य किए जाने की घोषणा कब हुई? यह 24 दिसंबर 2020 को नितिन गडकरी द्वारा हुई, जो कि केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग एवं एमएसएमई मंत्री हैं। फास्टैग अनिवार्य रूप से कब लागू होगा? 1 जनवरी 2021 से लागू होगा। फास्टैग की शुरुआत वर्ष 2016 में ही हो गई थी। चार बैंकों ने मिलकर लगभग 1 लाख फास्टैग जारी किया। वर्ष 2018 में जारी फास्टैग 34 लाख से अधिक।
ठीक है, नए चार पहिया वाहनों के लिए फास्टैग अनिवार्य एक दिसंबर 2017 के अनुसार है। विशेष क्या है इसमें? फॉर्म इक्यावन में संशोधन के माध्यम से न्यू थर्ड पार्टी बीमा जिसमें फास्टैग आईडी का विवरण दर्ज किया जाएगा, यह प्रावधान एक अप्रैल 2021 से लागू होगा। यह इसका विशेष है। नेक्स्ट है, भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? यह नई दिल्ली में किया गया। यह छठा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव था 2020। इसका आयोजन 22 से 25 दिसंबर 2020 को आयोजक केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय और विज्ञान भारती द्वारा संयुक्त रूप से की गई है। स्थल क्या है? नई दिल्ली वर्चुअल माध्यम से। थीम क्या है? आत्मनिर्भर भारत और वैश्विक कल्याण के लिए विज्ञान। उद्घाटनकर्ता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और समापनकर्ता उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू। नेक्स्ट है, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय तथा टाटा आईआईएस द्वारा भारतीय कौशल संस्थान के प्रथम बैच का शुभ आरंभ कहाँ किया गया? यह मुंबई में किया गया। इसके बारे में देख लेते हैं। इसकी शुरुआत जो हुई 25 दिसंबर 2020 को हुई और शुभ आरंभकर्ता कौन है? कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे। स्थान कहाँ है? महाराष्ट्र, मुंबई। संयुक्त पहल क्या है इसमें? कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय तथा Tata Indian Institute of Skills. उद्देश्य क्या है? भारत को कौशल विकास और रोजगार सृजन में सबसे आगे लाना निज और निजी क्षेत्र की भागीदारी के माध्यम से स्किल इंडिया कार्यक्रम को गति देना इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट पे आते हैं, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन का शिलान्यास कब किया? यह 10 दिसंबर 2020 को किया। नए संसद भवन का शिलान्यास कब हुआ? तो यह 10 दिसंबर 2020 को कहाँ? नई दिल्ली में हुआ। और किसने किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। परियोजना किसके अंतर्गत किया जा रहा है? तो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंतर्गत किया जा रहा है। निर्माणकर्ता कंपनी जो है टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड है इसकी निर्माणकर्ता कंपनी। अब नेक्स्ट पे आते हैं, नीति आयोग के 2035 से विजन 2035 जो है उससे संबंधित कथन है और बताना है कि कौन से कथन सत्य हैं। तो ये हैं सभी कथन सत्य हैं। विजन 2035 भारत में जन स्वास्थ्य निगरानी नाम से श्वेत पत्र जारी किया गया है। भारत की जन स्वास्थ्य निगरानी प्रणाली को अधिक प्रतिक्रियाशील और भविष्य उन्मुखी बनाना, नागरिक अनुकूल फीडबैक तंत्र तैयार करना और केंद्र और राज्य के बीच भागीदारी तंत्र बनाना इसका नीति आयोग का श्वेत पत्र विजन 2035 देखते हैं। जारी करने की जो तिथि थी 14 दिसंबर 2020। नीति आयोग द्वारा जारी। उद्देश्य क्या है? भारत में जन स्वास्थ्य निगरानी बढ़ाना और भारत को स्वास्थ्य क्षेत्र में अग्रणी बनाना। लक्ष्य क्या है देखते हैं। जन स्वास्थ्य निगरानी प्रणाली को अधिक प्रतिक्रियाशील और भविष्य उन्मुखी बनाना, नागरिक अनुकूल फीडबैक तंत्र तैयार करना और केंद्र और राज्य के बीच भागीदारी तंत्र बनाना, ये इसका लक्ष्य है। चलिए तो अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं करंट अफेयर की नए टॉपिक के साथ। और अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं।